Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. आज के वीडियो में गाइस बात करेंगे अगले दो साल में bitcoin के प्राइस को कहां तक हम लोग देख सकते हैं। पास्ट हिस्ट्री के बेस पे हम लोग इस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे और उसी के साथ साथ बात करने वाले हैं यहाँ पे जिसके बेस पे हम लोग ये कैलकुलेट करेंगे वो है bitcoin halving. Bitcoin halving पे आज से करीब करीब चार महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पे डिटेल में मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया था कि क्या होता है हाविंग और पास्ट की हिस्ट्री कैसे रही है। और वहां पे मैंने आपको ये चीज़ भी बोली थी कि अप्रैल के महीने में हम लोग बात करेंगे जब एक साल जो है हाविंग के रह जाएगा वो टाइम पे एक बार प्राइस का प्रिडिक्शन करेंगे, तो वो टाइम जो है अब आ गया हुआ है यहाँ पे, तो बात करते हैं। एक और चीज़, ये वाला जो वीडियो था जो भी आपके स्क्रीन पे है, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक दे दूंगा, एक बार इसको भी जरूर देख लीजिएगा, जहां से हाविंग का जो कॉन्सेप्ट है आपको वो समझ में आ जाएगा, क्योंकि अब जो कॉन्सेप्ट है उसको हम दोबारा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, हम लोग बात करेंगे खाली bitcoin के चार्ट की, क्या उसके बेस पे चीज़ें यहाँ पे समझ में आ रही हैं। अगेन पास्ट हिस्ट्री के बेस पे मैं आप लोगों को सब कुछ बताने वाला हूँ यहाँ पे, और उसी के साथ साथ हम लोग वर्स्ट सिनेरियो लेके चलेंगे पास्ट हिस्ट्री का, कि जो वर्स्ट सिनेरियो हुआ है अगर वो फिर से रिपीट होता है तो bitcoin का प्राइस जो है कहाँ तक अगले दो साल के अंदर हमें जाता हुआ जो है दिखाई दे सकता है। तो ऑलरेडी मैंने चार्ट को यहाँ पे जो पिछले 2012 इनफैक्ट 11 से लेके अभी तक का जो चार्ट है वो आपको एक ही स्क्रीन पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक काम करते हैं, कैमरा मैं बंद कर देता हूँ क्योंकि हो सकता है चार्ट जो उससे कट जाए, तो कैमरा हटा देंगे अगर, तो चार्ट क्लियर कट जो आपको दिखने लगेगा। तो ये है गाइस हमारा चार्ट। तो अगर आप देखेंगे ना, मैंने ऑलरेडी सब मार्क किया हुआ है। तो पहला जो bitcoin का हाविंग हुआ था वो हुआ था नवंबर में 2012 में, उसके बाद ये रिपीट हुआ जुलाई में 2016 में, उसके बाद ये हुआ मई में 2020 में, और अब ये होता हुआ हमें दिखाई देगा अप्रैल में नेक्स्ट ईयर यानी कि 2022 में। सिंपल सा कॉन्सेप्ट बताऊं अगर आपको तो सतोशी नाकामोटो ने जब bitcoin को बनाया था तो वहां पे डिमांड एंड सप्लाई को ध्यान में रखते हुए जो माइनर के रिवॉर्ड है उसको हाफ किया था, उसी के कॉन्सेप्ट पे बेसिकली हाविंग का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो बना हुआ है। अगेन एक बार आप लास्ट वीडियो जो मैंने आपको बताया था वो देखेंगे तो सारा समझ में आ जाएगा। तो देखिए अब हम लोग ना दो चीजें यहाँ पे बात करेंगे, पहला हाविंग से एग्जैक्ट एक साल पहले और हाविंग होने के एक साल बाद का जो bitcoin का सिनेरियो है यहाँ पे। तो अगर आप देखेंगे ना, फर्स्ट जो bitcoin का हाविंग हुआ था वो टाइम पे bitcoin के प्राइस ने जब हाविंग होना था उससे एक साल पहले 243% का bitcoin के प्राइस में हमें पंप देखने को मिला था, और जब एक बार हाविंग हो गया था उसके एक साल बाद हमें करीब करीब 7,406% का पंप bitcoin के प्राइस में देखने को मिला।
नेक्स्ट ईयर की बात, नेक्स्ट जो हाविंग हुआ उसकी बात करें तो जब हाविंग होना था उससे एक साल पहले bitcoin के प्राइस में करीब करीब 201% का अप दिखा और हाविंग होने के बाद 221% का पंप हमें देखने को मिला। इसके बाद जो लास्ट हुआ यानी कि 2020 में, उसमें अगर हम लोग बात करें तो वो थोड़ा सा अलग साल रहा। उस साल में हाविंग होने के एक साल बाद bitcoin के प्राइस में करीब करीब 6% का डाउनफॉल हमें देखने को मिला और हाविंग होने के बाद करीब करीब 536% का bitcoin के प्राइस में हमें पंप होता हुआ दिखाई दिया। तो वर्स्ट सिनेरियो ये है यहाँ पे कि हाविंग होने के बाद bitcoin के प्राइस में 6% का ड्रॉप और हाविंग होने के बाद अगर हम लोग बात करें तो जो वर्स्ट से केस सिनेरियो है वो है यहाँ पे 221% का पंप। तो अगर इसी चीज़ के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे चलें तो एक बार पीछे चलते इधर आ जाते हैं, तो अगर इसको हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करके देखें प्राइस को तो ये देखिएगा आप, तो ये हमारा जो फिलहाल अभी जहाँ पे bitcoin चल रहा है। दूसरी चीज़, ये वीडियो मैं रात में बना रहा हूँ तो जब तक आप देखेंगे हो सकता है प्राइस में थोड़ा बहुत जो है कुछ आपको चेंज होता हुआ दिख जाए। तो इसको हम लोग थोड़ा जूम करते हैं तो देखिए करंटली जहाँ पे bitcoin है, अगर मैं यहाँ से इसे 6% डाउन की तरफ करूँ तो हम लोग इधर से एक बार दोबारा सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ चार्ट को, जिससे चीज़ें जो हैं अच्छे से समझ में आ जाएंगी हमें। तो ये देखिए हम लोग यहाँ चलते हैं और करंट सिनेरियो से अगर मैं bitcoin के प्राइस को 6% डाउन कर दूँ, 2%, 3%, 6%, चलिए वर्स्ट केस सिनेरियो, तो इस केस में bitcoin का जो प्राइस है वो हमें करीब 28,300 के नियर अबाउट यहाँ पे जाता हुआ दिखेगा। अब अगर मैं यहाँ से वर्स्ट केस सिनेरियो 221% का पंप भी देखूँ तो हम लोग अगर इसको यहाँ से भी मार्क करें जहाँ पे हम लोगों ने देखा था, तो भी ये अगर हम लोग थोड़ा नीचे आए हैं यहाँ पे, हाँ जी, तो ये हमें जो प्राइस है bitcoin का वो तकरीबन तकरीबन, इनफैक्ट मैंने कम किया है, मुझे इसको और ज़्यादा यहाँ पे थोड़ा बढ़ाना चाहिए, 221 करना चाहिए। हाँ, तो 221 का मतलब बैठता है यहाँ पे bitcoin का प्राइस 91,000। अभी ध्यान रखिएगा, मैं पास्ट हिस्ट्री के बेस पे जो वर्स्ट केस सिनेरियो है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। क्या है वर्स्ट केस? कि जो करंट प्राइस है वहां से 6% डाउन जाए और उसके बाद वहां से 221% का प्राइस अगर हमें पंप देखता दिखता हुआ दिखाई दिया तो bitcoin का प्राइस हमें दो, अ, नाइन्टी वन थाउजेंड जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और ये जो नॉर्मली सिनेरियो मैं आपको बता रहा हूँ ये रहता है एक साल बाद, यानी कि हम प्राइस अगर इस हिसाब से देखें तो हम ये समझ सकते हैं कि वर्स्ट केस सिनेरियो में बार बार ये वर्ड बोल रहा हूँ आपको कि 2024 में अप्रैल तक हमें bitcoin का प्राइस देखने को मिल सकता है 28,300 और उसके एक साल बाद यानी कि 2025 अप्रैल तक हमें bitcoin का प्राइस देखने को मिल सकता है करीब करीब इक्यानवे हज़ार डॉलर। और ध्यान रखिएगा मैं डॉलर की यहाँ पे बात कर रहा हूँ। अगर मैं इस सिनेरियो को बदल दूं, अगर मैं ये सारा सिनेरियो बदल दूं और मैं जो bitcoin ने अभी तक करा है मैं उस हिसाब से देखूं, करा है मतलब जो बेस्ट केस सिनेरियो अब तक गया है वो गया है 243% और उसके बाद 7406%। अगर ये केस का सिनेरियो मैं मान के चलूं तो शायद आधे से ज़्यादा लोग अपनी सीट से गिर जाएंगे अगर बैठे बैठे हुए भी होंगे तो। तो ये करीब करीब यहाँ से जाएगा दो सौ, टू फोर्टी टू परसेंट था, तो इसको चलिए हम लोग ले लेते हैं 246 ले लेते हैं। चलिए, तो इस हिसाब से इसका प्राइस होता है एक लाख डॉलर। और अगर मैं यहाँ से डाल दूं तो शायद जो बालाजी ने बात बोली थी उस चीज़ को भी क्रॉस कर देगा, क्योंकि यहाँ से अगर हम लोग बात करें सात हज़ार परसेंट, चलिए ये मोटा मोटा अगर हम लोग मान लें तो ये प्राइस आप देख सकते हैं। तो ये होता है 79 लाख यूएसडीटी, यानी कि करीब करीब 7 मिलियन। खैर ये मैंने आपको खाली दिखाने के लिए बोला था, ये इस चीज़ के आसार तो नहीं है, पर हाँ जो हम लोगों ने दूसरे वर्स्ट केस सिनेरियो मान के चल रहे हैं उसके आसार यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। कई लोग अभी ऐसे भी होंगे जो ये वीडियो देख रहे होंगे, वो ये भी बोलेंगे कि क्या फालतू की बातें कर रहे हो, हाविंग वाविंग कुछ नहीं होता है। पर गाइस ट्रस्ट मी, ये दो साइकिल मैंने देखी हैं। मैं ये साइकिल की बात कर रहा हूँ और ये साइकिल की बात कर रहा हूँ। ये वाली साइकिल के टाइम पे भी bitcoin के बारे में मुझे पता था, लेकिन कभी मैंने खुद से वो टाइम पे इन्वेस्ट नहीं किया था, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि इन्वेस्टमेंट बहुत मुश्किल हुआ करता था। लेकिन ये दो साइकिल मैंने देखी है और ट्रस्ट मी, जब bitcoin का प्राइस एक रैली लेने लगता है, बढ़ने लगता है ना, तो पता भी नहीं चलता हमें कब एक जगह से वो दूसरी जगह पहुंच चुका होता है। हमारे सामने एग्जाम्पल है, 3 महीने के अंदर बीटीसी का प्राइस 2x जो है यहाँ से कर चुका है, डबल ऑलमोस्ट कर चुका है। तो हाविंग के बाद अभी हमें ये चीज़ें सोच के लग रही हैं, देख के लग रही हैं कि कैसे bitcoin का प्राइस 60, 70, 80 हज़ार, 90 हज़ार या फिर 1 लाख डॉलर चला जाएगा। लेकिन जब वो हाविंग होगा तो आप प्राइस देखिएगा पास्ट हिस्ट्री के बेस पे जिस तरीके से चला है, सडन मोमेंट आता है और 3-4 कैंडल ऐसी बनेंगी कि वो bitcoin के प्राइस को पूरे का पूरा जो है चेंज कर देंगी और हमें पता भी नहीं चलेगा ये किस स्पीड से 2-3 महीने के अंदर ही सारे के सारे हालात जो हैं वो कितनी जल्दी चेंज हो गए हैं। इवन अगर आप पास्ट हिस्ट्री की भी बात करें ना, इस समय हम लोग मंथली चार्ट पे हैं bitcoin के, अगर आप देखें ना, आप बीच की कोई भी अगर 2-3 कैंडल भी उठा लें, अगर आप ये वाला कैंडल भी उठा लें तो भी आप देखिए खाली तीन, तीन महीने के अंदर ही सौ परसेंट का पंप आपको होता हुआ यहाँ पे दिखाई दिया है। और अगर मैं पास्ट की बात करूँ 2013 में, खैर उतनी चीज़ें अभी इतना इजीली पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो टाइम पे bitcoin की लोगों को बहुत ज़्यादा पता ही नहीं था। तो वो टाइम पे तो आप देखिए ना, एक एक महीने में साढ़े चार चार सौ परसेंट का पंप होता था। इसलिए मान लो कि मैं वो चीज़ नहीं एक्स मान रहा हूँ, पर हाँ जो पास्ट हिस्ट्री के बेस पे है 200 परसेंट या उस हिसाब से दो तीन सौ परसेंट पंप होना कोई बड़ी बात नहीं होगी वहाँ पे। अभी सोचने में ये चीज़ें लग रही हैं, पर जब एक बार हाविंग का साइकिल आएगा तो ये पूरे का पूरा जो मार्केट है चेंज हो जाता है। मैं पास्ट हिस्ट्री के बेस पे अगेन बार बार ये चीज़ आपको बोल रहा हूँ। तो इस हिसाब से अगर हम लोग देखें तो हम लोग एक प्रिडिक्शन लगा सकते हैं, 24 तक नहीं पर 25 तक मैं अगर बोलूँ तो करीब करीब नब्बे हज़ार के नियर अबाउट बीटीसी का प्राइस जो है आपको देखने को मिल सकता है। बालाजी वाली हम बात नहीं कर रहे कि अगले तीन महीने में bitcoin का प्राइस एक बिलियन पहुंच जाएगा, उस बारे में भी हम लोगों ने डिटेल में बात करी है। वीडियो का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी दे दूंगा, वो भी आप देख लीजिएगा, क्योंकि वो पूरी की पूरी चीज़ें अवेयरनेस फैलाने के लिए थी, वो रियलिस्टिक नहीं थी। पर ये जो प्राइस के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं नब्बे हज़ार के करीब, वो बिल्कुल रियलिस्टिक है, 2025 तक होता हुआ हमें देखने को मिल सकता है। आने वाले टाइम में काफ़ी चीज़ें चेंज होती हुई भी आपको दिखाई देंगी। हम लोग लॉन्ग विजन पे बात कर रहे हैं, हम लोग ये बात नहीं कर रहे हैं कि अगले महीने प्राइस ही हो जाएगा, लेकिन आने वाले टाइम में ये अगला साल बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि कई सारी रेगुलेशंस हमें देखने को मिलेंगी। और एक बार जब वो रेगुलेशन सॉर्ट हो जाएंगी और bitcoin के जो हाविंग की साइकिल आएगी, उसके एक साल बाद एक अच्छा मोमेंट आपको bitcoin के प्राइस में देखने को मिल सकता है। तो ये था गाइस आज का वीडियो। सेकंड वीडियो हमारा, फर्स्ट वीडियो हमने हाविंग का ये बनाया था और सेकंड वीडियो था हमारा इस चीज़ का। एक और वीडियो करेंगे हम लोग 2024 में, जब हम लोग अप्रैल में आएंगे तब एक बार डिस्कस करेंगे कि जो हमने पास्ट हिस्ट्री में डिस्कस करा है उस बेस पे हाविंग का साइकिल के टाइम पे उससे एक साल पहले किस तरीके से bitcoin चला है, जहां से हम और क्लियर कट समझ पाएंगे कि अगले एक साल बाद यानी कि 2025 तक किस तरीके से bitcoin का मूवमेंट हो सकता है। जो मैंने सारी चीज़ें बताई हैं, आप लोगों का क्या ओपिनियन है, आप लोगों को क्या लगता है, रियलिस्टिक लग रहा है, नहीं लग रहा है, या अगर कोई और थ्योरी है तो वो ज़रूर एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो ये हमारा वीडियो पसंद आया आपको, इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.